हैलो बच्चों, मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर अन्जु मैडम और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, उसने कहा था कहानी की विशेषताओं को हम लोग पढ़ रहे हैं और इस विशेषता को हम लोग दो भागों में पढ़ेंगे। खंड अ के अंतर्गत मैंने कहानी की कुछ विशेषताओं का उल्लेख कर दिया है। आज खंड ब की अंतर्गत, आज खंड ब के अंतर्गत उसने कहा था कहानी की कुछ अन्य विशेषताओं का मैं विशेषताओं की मैं चर्चा करूंगी। तो खंड अ के अंतर्गत हम लोगों ने कहा, उसने कहा था कहानी की जिन विशेषताओं को पढ़ा है उसका एक सार संक्षेप कहिए, वह इस प्रकार है। पहला, कहानी की संवेदना प्रेम और कर्तव्य का उज्ज्वलतम और अनन्य प्रतीक है। दूसरा, बाल मनोविज्ञान को दिखलाया है। तीसरा, उत्सुकता को जागृत रखना। तीसरा, पूर्व स्मृति। पांचवा, व्यक्तिगत प्रेम को कर्तव्य की वेदी पर बलिदान करना। और छठा है मार्मिकता। यानी ये है उसने कहा था कहानी की कुछ विशेषताएं। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य विशेषताओं को मैं आज पढ़ा रही हूँ, तो चलिए आरंभ करती हूँ। मानवीय चरित्रों की अवतारणा तथा उसमें सहज व्यक्तित्व की प्रतिष्ठा का सुंदरतम उदाहरण हमें उसने कहा था कहानी में मिलता है। यानी यहाँ पर जो भी पात्र हैं वो कैसे पात्र हैं? मानवीय चरित्र हैं, मनुष्यता का प्रतीक है ये। और उनके व्यक्तित्व कैसे हैं? एकदम सहज व्यक्तित्व हैं। तो इसका उदाहरण हमें उसने कहा था कहानी में देखने को मिलता है। लहना सिंह में प्रेम और कर्तव्य की पराकाष्ठा है। लेखक ने इसके बहिरंग व्यक्तित्व की अपेक्षा उसका आंतरिक रूप विशेष रूप से उभारा है। बचपन में प्रेम का बीजारोपण बाल सुलभ स्मृतियों का ही जीता जागता स्वरूप उसके चरित्र में प्रस्फुटित हुआ है। सूबेदारनी भी प्रेम व विश्वास की निश्चल छवि बनकर उभरती है। उसे लहना सिंह के प्रेम का एहसास है। यही कारण है कि वह उसी विश्वास से अपने पति और पुत्र दोनों को बचाने की बात कहती है। यहाँ पर आप देखिए कि लहना सिंह उस लड़की से सहज प्रेम करता है, उसके मन में विशुद्ध प्रेम है, पवित्र प्रेम है। इसीलिए वो शायद बार बार पूछता था उस लड़की से, तेरी कुड़माई हो गई। एक बार युद्ध में जाते समय जब लहना सिंह सूबेदारनी से मिलता है तो सूबेदारनी लहना सिंह से यह वचन लेती है कि युद्ध में लहना सिंह उसके पति और उसके पुत्र की रक्षा करे। तो ये जो इतनी बड़ी बात सूबेदारनी ने लहना सिंह से क्यों की? क्योंकि उसके मन में लहना सिंह के प्रति जो है एक विश्वास है कि लहना सिंह को जो कहा जाएगा वह उसे कर दिखाएगा। सूबेदारनी भी प्रेम और विश्वास की निश्चल छवि बनकर उभरती है। इसीलिए यह बात जो है यहाँ पर मैंने लिखा है। मानवीय चरित्रों की अवतारणा तथा उसमें सहज व्यक्तित्व की प्रतिष्ठा का सुंदरतम उदाहरण उसने कहा था कहानी की एक मुख्य विशेषता है। इसीलिए ये जो मानवीय चरित्र की अवतारणा और उसमें सहज व्यक्तित्व का की जो प्रतिष्ठा है, यह जो है उसने कहा था कहानी की एक अन्यतम विशेषता है। अब कुछ और विशेषता देखिए। उसने कहा था कहानी वातावरण प्रधान कहानी भी कही जा सकती। कहानी के आरंभ में तांगे वाले के सहज कोमल पदावली युक्त भाषा तथा व्यवहार का चित्रण किया गया है। इसी परिवेश में लहना सिंह का चरित्र जो है उभर उभारा गया है, जिसका प्रभाव उसके व्यक्तित्व पर जीवन के अंतिम क्षणों तक देखने को मिलता है। अपना प्रेम प्राप्त न होने पर उसमें प्रतिक्रिया तो होती है, परंतु प्रतिशोध नहीं। ये बहुत बड़ी विशेषता है कि लहना सिंह के मन में सूबेदारनी के प्रति प्रेम है, लेकिन उसके मन में कहीं भी प्रतिशोध की भावना नहीं है। यदि उसके अंदर प्रतिशोध की भावना होती तो वह सूबेदारनी के पति और उसके पुत्र की रक्षा कभी नहीं करता, लेकिन उसके मन में प्रतिशोध की भावना नहीं है, सूबेदारनी के प्रति पवित्र प्रेम, विशुद्ध प्रेम की भावना है। युद्ध क्षेत्र के क्रिया व्यापारों से प्रथम महायुद्ध यानी 1914 से 1918 का संपूर्ण फलक उपस्थित हो गया है। सैनिकों को युद्ध में किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, यह सारा विवरण यथार्थ रूप में हमारे समक्ष उपस्थित होता है। यानी ये कहानी वातावरण प्रधान कहानी है, क्योंकि अमृतसर का वर्णन हम देखते हैं यहाँ पर, वहाँ के लोगों, तांगे वालों की बोलियाँ, वहाँ के लोगों की भाषा, ये सारी चीज़ें जो है वहाँ का वातावरण उपस्थित करती है। इतना ही नहीं, प्रथम महायुद्ध जो हुआ था, विश्व युद्ध जो हुआ था 1914 से 1918 का का जो समय था, वो जो युद्ध का वातावरण था, इस कहानी में प्रस्तुत किया गया है। कहानी में एक पंक्ति है, देखिए, राम राम, यह भी कोई लड़ाई है, दिन रात खंदकों में बैठे हड्डियाँ अकड़ गई। लेखक के वातावरण की यथार्थवादिता मुग्ध करने वाला है कि जरा भी संदेह नहीं रह जाता कि लेखक जो भी लिख रहा है वह कपोल कल्पना हो सकती है। यानी लेखक ने जो भी वर्णन किया है वो एकदम यथार्थ के साथ किया है, कहीं कोई कल्पना हमें दिखाई नहीं देती, कभी नहीं लगता है कि लेखक ने कल्पना करके यहाँ कुछ बातें कही होगी। इस प्रकार ना कहीं कोई विवरण, ना कोई वर्णन, फिर भी महायुद्ध का संपूर्ण क्रियात्मक फलक देश काल और वातावरण के साथ जीवंत है। यानी लेखक ने बहुत ज़्यादा वर्णन नहीं किया है, लेखक ने जो कुछ कहा है, जैसा लिखा है, उसी से प्रथम विश्व युद्ध का संपूर्ण वातावरण, देश काल, उसका क्रियात्मक फलक जो है उपस्थित हो जाता है।
उसने कहा था, कहानी तत्कालीन युग संवेदना से हमारा परिचय कराती है। लहना सिंह का व्यक्तिगत जीवन बोध युग का व्यापक जीवन बोध बन गया है। रीतिकाल से निकलकर द्विवेदी युगीन पृष्ठभूमि में पहुंचना रचना का उद्देश्य है। लहना सिंह का निजी सुख दांव पर लगता है। यह व्यापक जीवन बोध का प्रतीक है। उन्होंने प्रशांत तथा संयमित प्रेम की अभिव्यंजना को अपना उद्देश्य बनाया है। सिर्फ मनोरंजन करना नहीं, बल्कि कला का उपयोग जीवन के लिए हुआ है। यह कहानी की एक विशेषता है। समर्थ भाषा का प्रयोग भी उसने कहा था कहानी की एक अन्यतम विशेषता है। सॉरी, तत्कालीन युग संवेदना से कहानीकार ने हमारा परिचय कराया है कहानी के माध्यम से, और समर्थ भाषा का प्रयोग भी जो है उसने कहा था कहानी की एक अन्यतम विशेषता है। जिस समय यह कहानी लिखी गई उस समय हिंदी गद्य की गति अनिश्चित, आत्मविश्वासहीन और उबड़-खाबड़ थी। उस पर किसी समर्थ बड़ी प्रतिभा का प्रभाव भी नहीं पड़ा था। यानी जिस समय यह कहानी लिखी गई थी हिंदी खड़ी बोली का विकास जो है इतना ज़्यादा नहीं हुआ था। हम्म। उस पर किसी समर्थ या बड़ी प्रतिभा का प्रभाव नहीं पड़ा था। ऐसे में उसने कहा था कहानी की भाषा का जीवंत वेग विस्मयकारी और आशा से पूर्ण लगता है। कुछ उदाहरण देखिए। मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति बहुत साफ हो जाती है, जन्म भर की घटनाएँ एक एक करके सामने आती हैं। और इस कहानी की और क्या विशेषता है, विविध शैलियों का प्रयोग। यानी उसने कहा था कहानी की एक विशेषता है समर्थ भाषा का प्रयोग, तो उसके साथ ही साथ कहानीकार ने विविध शैलियों का प्रयोग किया है। वो शैली क्या क्या है देखिए, वर्णनात्मक, भावात्मक, चित्रात्मक और पूर्वदीप्ति शैली। भाषा को जीवंतता प्रदान करने के लिए मुहावरों तथा कहावतों का प्रयोग अन्यतम है। इसके साथ ही साथ कहानीकार ने मुहावरों और कहावतों का भी प्रयोग किया है। उदाहरण देखिए, बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही। नेक्स्ट देखिए अगला उदाहरण, निमोनिया से मरने वाले को मुरब्बे नहीं मिला करते, कान पक गए मरहम लगावें। तो ऐसे मुहावरों और कहावतों का प्रयोग जो है उसने कहा था कहानी में कहानीकार ने बड़ी सफलता के साथ किया है, जो एक कहानी की एक प्रमुख विशेषता मानी जा सकती है। अब देखिए निष्कर्ष क्या है तब, तो उसने कहा था कहानी के संबंध में रामचंद्र शुक्ल जी ने जो कहा है वह तो सबसे अन्यतम है। उसने कहा था कहानी की विशिष्ट मान्यताओं के आधार पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी कहा है, इसमें पक्के यथार्थवाद के बीच सुरुचि की चरम मर्यादा, भावुकता का चरम उत्कर्ष अत्यंत निपुणता के साथ संपुटित है। घटना इसकी ऐसी है जैसी बराबर हुआ करती है, पर उसमें भीतर से प्रेम का एक स्वर्गीय स्वरूप झांक रहा है। केवल झांक रहा है, निर्लजता के साथ पुकार या करा नहीं रहा है।
फिर है देखिए, कहानी में कहीं प्रेम की निर्लजता, प्रगल्भता, वेदना की विभत्स विकृति नहीं है। सुरुचि के सुकुमार स्वरूप पर कहीं आघात नहीं पहुंचता है। इसकी घटनाएं बोल रही है, पात्रों के बोलने की अपेक्षा नहीं। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जो कह दिया उसके बाद तो शायद किसी को कुछ कहने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि शुक्ल जी ने जो कह दिया वो सर्वमान्य है और उनके विचारों को हम सभी आदर के साथ ग्रहण करते हैं। तो उसने कहा था कहानी की विशेषताओं को मैंने आप लोगों को धीरे-धीरे करके दो वीडियो में समझाया है। आप पूरे वीडियो को सुने, समझें और जो कुछ भी मैंने लिख कर प्रस्तुत किया है उसे आप लिखने की भी कोशिश अवश्य करें। देखिए, उसने कहा था कहानी स्कूल में भी पढ़ाई जाती है, कॉलेज में भी पढ़ाई जाती है, यानी ग्रेजुएशन में पढ़ाई जाती है और एमए में भी पढ़ाई जाती है। आप जब उत्तर लिखते हैं तो स्कूल का प्रश्न उत्तर अलग तरह का होता है, ग्रेजुएशन का उत्तर अलग तरह का होता है और जब एमए में लिखते हैं तब उत्तर थोड़ा अलग होता है। मैंने यहाँ पर आपको विस्तृत जानकारी दी है। आप इसे पढ़कर, समझकर, अपने विचारों के साथ जोड़कर अपना एक उत्तर अवश्य तैयार करें। इससे यह होगा कि आपका उत्तर जो है मेरे उत्तर से भी ज़्यादा अच्छा होगा और आपको परीक्षा में बहुत ज़्यादा मार्क्स भी मिलेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको सारी बातें अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो वीडियो को लाइक अवश्य करें, अपने सभी मित्रों में share भी अवश्य करें। जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आने वाले हर वीडियो का लाभ उन्हें तुरंत मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।